हलो, वेलकम तो माई यूटूब चैनल, सेंटर फॉर नॉन सजिकल टीटमेंट, आम डॉक्टर प्रदीप मुले, इंटरवेंशन रियाजिस फॉर नुडली इंडिया, आज मैं बात करने वाला हूँ, इन्फर्टिलिटी इन वोमें, यह जो इन्फर्टिलिटी होती है, इसका what exactly the mean, meaning क्या होता है इसका, यदी एक कपल, एक साल तक, बिना प्रोटेक्शन के, फिजिकल रिलेशन्शिप में रहते हैं, और फिर भी बच्चे नहीं होते हैं, तो इसको लेबल किया जाता है, इन्फर्टिलिटी, इंडिया में इन्फर्टिलिटी का जो common जो काज होता है, वो होता है, फेलोफिन ट्यूब ब्लॉक हो गया, ब्लॉक्ट फेलोफिन ट्यूब, इसका जो ट्यूब होती है, इसका जो ट्रीटमेंट होता है, वो सर्जिकल ट्रीटमेंट होता था, सर्जिकल ट्रीटमेंट के अलावा और भी बहुत सारे अच्छे ट्रीटमेंट होते है एक non-surgical treatment होता है बहुत लेटेस्ट है वो जिसको बोलते है फेलोफिन tube re-canulation और देखा जाते हैं फेलोफिन tube होता क्या है एक general knowledge के लिए फेलोफिन tube जो होता है बहुत पतला से tube होता है जो ovary से लेके uterus जो बच्चा दानी होती ही वहां तक connected होता है ovary का काम होता है कि ovum निकालना अंडा निकालना और वह अंडा निकलके जाता है फेलोफिन tube में और sperm जब नीचे से आएगा यूटरस से तो फेलोफिन tube जो होता है उसमें यह वोना इसमें निकालना उसमें को आएग और sperm आपस में मिलके jam physicist बन गया तो वह जागए द धीररर दीररे करके माइगए कोता है यूटरस में और uterus में वो जो pregnancy होती है तो इस जाफलोपन ट्यूब अब ये दि किसी की बंद है तो उसका कारण क्या होते है baux comment चु कॉ स getting tberculosis in pelvis TB je होती है यких mengh in pelvis में है तों ऻिब बंद हो सकता है endometrosis utrein fibroid utreine Adenomyosis और माने लो कभी किसी के कोई previous कोई इसासरी होई है जैस Liberia section है और यदि कोई Pilvic Sargent होती है इसका treatment के options क्या क्या है इसके दो options होते हैं एक surgical option मैंने बताया था और एक दुसरा होता है जो latest non-surgical option होता है जिसको बोलते है फेलिफिन tube re-canulation इसको करने के लिए आपको सिफ एक day care का जो hospitalization होता है उसमें hospitalized होना पड़ता है आधे दिन के लिए admission चाहिए होता है और यह होता है इसमें कोई anesthesia की जरुवत नहीं होती है जैसे गाइनी का examination होता है उस तरीके से ही इसको FTR को करते हैं यह FTR का जो सबसे अच्छा जो टाइम होता है उसमें फिर एक गाया होता है शह से लेकर दस दिन के भी तर्श आएख तरह मान लो आपका एक तारीक को man का जाया है तो इसको च्छे ताष से लेकर थस तारीक के भीच में करना चाहिए यह प्रीपून करके एक चोटा से स्पेकुलम होता है वह स्पेकुलम डालते हैं और बहुत पतला से ट्यूब होता है वह चले जा जाता है यूटरस में उसमें फिर एक एक Contrast Media होता है, Contrast Media inject करते हैं और एक HSD करते हैं, Histrose Helpingography करते हैं, यूट्रेस की जो cavity है, वो कैसी है, और फेलिफिन ट्यूब कहां कहां पर बंद है, इसमें दोनों फेलिफिन ट्यूब के बारे में आपको मालूम पढ़ जागा कि वो फेलिफिन ट्यूब अंदर की तरफ बंद है या बाहर की तरफ बंद है और सेम टाइम पे जब HSD करते हैं जिनके फेलिफिन ट्यूब FTR से फेलिफिन ट्यूब री का नुरेशन जो टेकनिक होती है इससे खुल सकते हैं और विदिन फोर मांथ में इनकी प्रेगनेंसी भी हो सकती है, 60-70% प्रेशन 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 जिनका ट्यूब बंद है और पर्टिकुलरी यह जो ट्यूब स्कार टिशू बहुत ज्यादा होता है, तो यह FTR जो होता है, फेलिफिन ट्यूब री कालरिशन इस बेस्ट पर कॉर्नल ब्लॉक्स, जो कॉर्नल ब्लॉक्स यह सर्जिरी में बहुत मुश्किल होता है, बट यह FTR के लिए, इस इस बनाप बेस्ट चेकनिक, इसका यह ज़ि तो over the surgery and the non-surgical technique, that is the FTR, एक तो यह बहुत easy technique है, इसमें कोई anesthesia की जर्वत नहीं होती है, फिर आधे दिन का admission होता है इसमें, और इसका जो success rate होता है, is the much much better than the open surgeries, thank you very much, यदि आपको और इसका detail information चाहिए, तो you can login to my website, website का नाम है www.indianinterventionradiology.com या तो आप मेरे को WhatsApp भी कर सकते हैं, मेरा mobile number है 9810492778, thank you very much.